वेलो गाइज गुड मॉर्निंग वेलकम टो मैं ब्लॉग और मैं रुवित और आप देख रहे हैं रुवित डेली ब्लॉग और आज मैं जाने वाला है अपने सिष्टर के गर और कल मुन्नी का मुंडन है तो उनको लाना जरूरी है और लखनों से भी दीदी आ रही है मेरी औ और में आपको सबसे मिलाओंगा देजिते और अभी चलूँगा डेली से मिलकर और अभी नहैधिया नहाट थोए नहावोट है पर चाय आप यह भी नहाँगे दोएंगे उसके बाद चलेंगे तो फिर आप से वही पर मुलागात करता हूं क्योंकि रस्ते में मैं ब्लॉक बनानी परूँ क्यों कि मैं गाड़ी चलाऊँ तो चलके फिर आप से वही पर बात करते हैं वहां पर में सब कुछ दिखाऊंगा आपको इनके पार दुखान भी ए इंजिन की दुकान है और मोटर वगेरा बड़ी सब के दुकान है तो वह भी मैं आपको पूरा दिको हूँगा और वैसे तो वो लोग कैमेरी के सामने आएंगे नहीं पर जहां तक होगा मैं आपको दिखाने की पुर्शिज करणा तो चलते हैं फिर आपको बाकी बाते होई करते हैं और जैसे कि मैंने आपको बताया थे हैं में अपनी सिश्टर के घर जा रहा हूँ और गर पे पहुंट छुकाْ वब अंदर की साइड आपको लेकर चलते हूँ और हम पहुंच चुके हैं यह हमारी सिश्टर है है और हम पहुजच चुटी हैं यामारी शिस्टर है है कैम्रेड में आती नहीं है बहुत कम आती है मेरे को मतलो तो अभी आपको पूरा घर दिखातो हुँ मैं इनका ठीक है निकार रूम में आप देख शेट चलता हूँ आपको दिकातो हूँ यह बाहर का है जट के उपर का है यह बगल में भी चाचा का है देख सकते हूं और अंदर भी आपको दिखाता हूं में यह एक रूम है एक साइड भी है और घर बहुत बड़ा है पर रहते बहुत कम लोग है क्योंकि एक घर इनका वहां गाओं में भी है तो गाओं में ही रहते हैं सब लोग और यह आप बाहर कर देख सकते हों नीचे दुकान आटर इंजयन, isolन्य दुकान है तो लेके चलता हूं फिर लीजी MICHAEL भी घरपर जोड़ना है तो सिदा आपो घर पर ही बात करता हूं सबसे मिल लेते हैं तो चलते-दी कर दात दो अरह में और हम लोग अभी घर पहुत चुकाऊं से स्टर को लेकर और भी आपको दिखाता हूं सब लोग बात कर रहे हैं सब बैठे हैं पापा भी वजार से आए हैं और यहां पर सब समान उमान है को इसलिए लाया हूं कल हमारे भती जी का मुंदन है तो और लखनों से भी सिष्टर सब्कुणार आएंगगी तो कल आपको मैं पूरा दिखाओंगा कल कि भी ब्लोग आपको आ जाएगी तो मैं आपको कल का भी पूरा दिखाओंगा और प्रोग्राम है घर पर तो फिर चलना भी अमंदिर पर भी चलना तो सब लोग वहां पर बात कर रहे हैं और लखनो वाली दीदी भी आएंगे सब मतलब सिश्टर आएंगे और भाया का भाया भी आएंगे जहां तक है कि वह भीहार रहते हैं तो उनको आने में सब टाइम लगेगा कल तक तो पहुंची जाएंगे कल साम तक जी का मुंडन है तो कारीगर भी आएंगे और कल यहां पर सामने खाना ना खिलाया जाएंगे और गेस्ट भी आने वाले हैं सब लोग और लखने वाली सिश्टर भी आएंगे सब लोग आएंगे और भीया का अभी कंफरम नहीं आए आएंगे के नहीं आएंगे क्योंकि वह बिहार में रहते हैं और वह अपनी गाड़ी से आते हैं तो फिर टाइम लगता है देखो अभी बात करूंगा तो हो सकता है कल तक को पहुच जाएं साम तक साम कई प्रोग्राम हैं और कल का भी मैं आपको पूरा दिखाऊंगा मेरे चैनल पर आप देख लिजेगा और वीडियो अच्छी लेगी तो लाइक कॉमेंट सुस्क्राइब जरूर कीजिए और मेरी वीडियो जिसने भी नहीं देखिए आयोध्या आप जाकर मेरे ब्लॉग में देख सकते हो